Whoa, whoa, whoa. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears.
Hi everyone, welcome back to my channel. I am Natasha. आज मैंने Olivia Pancake से Bridal makeup look create किया है, तो चलिए जानते हैं कैसे किया है। सबसे पहले मैं यहाँ पे स्किन रूटीन को फॉलो करूँगी। Green Tea का टोनर लगाया है, उसके बाद मैं यहाँ पे फेशियल ऑयल लगा रही हूँ। Bridal makeup में आप सबसे पहले अपने फेस को अच्छे से उसके रूटीन को फॉलो करेंगे, उसके बाद अपने फेस को पूरे रेडी करेंगे, उसके बाद आप Bridal makeup करेंगे तो आपका जो Bridal makeup होगा वो बहुत ही अच्छा सा दिखाई देगा और आपका जो लुक है वो चार चांद लगाएगा। तो यहाँ पे मैंने आईब्रोज फिल करने के लिए लिया है पॉमेड। आप कोई भी पॉमेड यूज़ कर सकते हैं, ब्राउन कलर ले सकते हैं, ब्लैक कलर ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे ब्लैक लिया है, डार्क कलर, और ये लॉन्ग लास्टिंग होता है इसीलिए मैं पॉमेड यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। कंसीलर के लिए यहाँ पे मैंने लिया है वेट एंड वाइल्ड का कंसीलर, और ये तीन शेड आप देख रहे हो, मैं आई मेकअप में इस लुक इस प्रोडक्ट को यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। पहले क्रीज लाइन को डिफाइन करूँगी। मैंने यहाँ पे डार्क कलर थोड़ा सा लिया हुआ है और उसके बाद मैं यहाँ पे एंगल ब्रश ले रही हूँ। एंगल ब्रश की हेल्प से मैं अपने आईलिड के जो आउटर वे होता है वहाँ पे ब्लैक कलर ऐड करूँगी और उसके बाद इस तरीके से आप देख सकते हो मैंने कैसे किया है, उसी तरीके से आपको करना है, ठीक है। उसके बाद एक ब्रश को ब्रश को थोड़ा सा सेट कर लेंगे, सेटिंग स्प्रे ले लीजिएगा और उसके बाद ही आप कोई भी आई शेडो पिक करिएगा। तो इससे क्या होगा ना, आपकी जो आंखें हैं ना वो काफ़ी खूबसूरत दिखती हैं और आपकी जो आई शेडो होती है वो दिखाई दे रही होती है, ठीक है। उसके बाद मैं सेंटर ऑफ the lead और अपने आउटर लीड पे, इनर लीड पे अच्छे से फिल कर लूँगी। रेड कलर का आई शेडो लिया है, ठीक है। और उसके बाद मैं ब्लेंड कर रही हूँ। ब्लेंड करने के बाद हल्का लाइट हो गया था, इसलिए मैंने अगेन यहाँ पे आउटर लीड पे अपने ब्लैक कलर का आई शेडो लिया है, ठीक है। उसके बाद मैं लोअर लैश लाइन पे यहाँ पे काजल लगा रही हूँ। मैंने यहाँ जो आई मेकअप किया है ना गाइज, वो क्रीज लाइन से लेके किया है, क्रीज लाइन तक लेके किया है, इसलिए आप देख सकते हो। पहले उसके बाद मैं लोअर लैश लाइन पे यहाँ पे ब्लैक कलर का आई शेडो ले रही हूँ, फिर रेड कलर का आई शेडो ले रही हूँ और उसको स्मच करना है, ठीक है, ताकि आपकी जो लीड है ना वो पूरी अच्छे से दिखाई दे, ठीक है। क्रीज और लीड पूरे एक जैसे इक्वल लगे। उसके बाद फॉल्सीज लगाया है मैंने यहाँ पे, फिर मैं आईलाइनर लगा रही हूँ। फॉल्सीज लगाने के बाद आईलाइनर लगाएंगे ताकि जो आपका आपकी जो फॉल्सीज और आपकी रियल जो लैशेज होती है ना वो इक्वल लगे, ठीक है। और आप देख सकते हो मैं क्या कहाँ कहाँ पे लगा रही हूँ लाइनर, देख सकते हो ना, जहाँ जहाँ हल्के हल्के से गैप्स भी लग रहे हैं ना, उस गैप्स को भी मैंने फिल किया, ठीक है।
उसके बाद आपकी आंखें काफ़ी खुली हुई बड़ी बड़ी सी दिखेंगी। Bridal makeup में तो लगना ही चाहिए। यहाँ पे मस्कारा के लिए मैंने लिया है स्विस ब्यूटी का मस्कारा और अच्छे से लगा लेंगे दो तीन बार। उसके बाद मैं यहाँ पे कॉन्टेक्ट लेंसेज लगा रही हूँ। गाइज मैं लेट लगा रही हूँ इसलिए क्योंकि मेरी आंखों से बहुत ज़्यादा पानी बहने लगता है यार, बहुत आंसू आते हैं मेरे। उसके बाद यहाँ पे मैं प्राइमर लगा रही हूँ। प्राइमर के लिए मैंने 1NY Bae का प्राइमर लिया है, सिलिकॉन बेस पे लिया हुआ है, ठीक है। अब आती है मेन चीज़ की जिससे हमें मेकअप करना है। ये है ओलिविया का पैनकेक और मैंने इसकी रिव्यूज़ काफ़ी सुनी हुई है। तो मैं इसमें, मुझे एक फॉर्म मिला था, इसे मैंने पानी में डिप किया ऐसे, ठीक है, और पानी स्क्वीज किया। उसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ। अप्लाई किया है मैंने डैबिंग मोशंस पे, ठीक है, टैप टैप करके अपने फेस पे लगाना है, एकदम रगड़ना नहीं है, ठीक है। इसकी कवरेज के बारे में बात करते हैं तो इसकी कवरेज काफ़ी अच्छी है, बट एक बार मैंने लगाया था मुझे लाइट कवरेज लग रही थी, मैंने एक और बार लगाया है, ठीक है। इसने मेरे डार्क सर्कल्स को हाइड किया है, जो कि मेरे मेरे डार्क सर्कल बहुत कम है, ठीक है। मेरे पिगमेंटेशन है फेस पे, उसको अच्छे खासे इसने हाइड किया था। और इसे लगाने के बाद मुझे फील हो रहा था कि ये ड्राई स्किन वालों के लिए, अगर आप ड्राई स्किन है तो काफ़ी अच्छा खासा मॉइस्चराइज़र आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है। मेरी हल्की सी ऑयली स्किन है तो चल जाएगी। अगर आपकी स्किन डार्क है, ठीक है, डस्की स्किन हो आप, अगर आप मीडियम स्किन हो तो ये आपके लिए बहुत बेस्ट है। येलो अंडर टोन ही लेना आप, अगर आप ब्राइडल बनने जा रहे हो तो, ठीक है। काफ़ी अफोर्डेबल था, वन फिफ्टी रुपीज़ में मुझे मिल गया था और मुझे बहुत ही अच्छा लगा। अगेन मतलब फाउंडेशन के अकॉर्डिंगली ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं कंसीलर लगा रही हूँ। मैंने कंसीलर लगाया है वेट एन वाइल्ड का कंसीलर, फोटो फोकस लिया था, लाइट शेड लिया है, ठीक है। उसके बाद जहाँ पे मुझे हाईलाइट करनी है उस एरिया पे किया है। अगर आपको नहीं हाईलाइट करना है तो आप स्किप कर सकते हो इसको, बट मुझे लगा कि मुझे हाईलाइट करना है तो मैंने यहाँ पे लिया, ठीक है। आप सिर्फ ओलिविया का पैनकेक से ही इस Bridal makeup लुक को क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पे अब हम कॉन्टोर करेंगे क्योंकि हमारा फेस पूरा बेस रेडी हो गया, अब हमें इसको सेव देना है, ठीक है। तो कॉन्टोरिंग के लिए मैंने यहाँ पे 1NY Bae का कॉन्टोर स्टिक लिया है, क्रीम कॉन्टोर लिया है, शेड मेरा टॉफ़ी लिया है मैंने, ठीक है, डार्क शेड लिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद ना नोज़ एरिया पे, फॉरहेड एरिया पे, जहाँ जहाँ मुझे कॉन्टोर करने की ज़रूरत है उस एरिया पे किया। आपको अपने फेस के हिसाब से कॉन्टोर करना होता है, ये नहीं कि मैंने जैसे बताया आपको वैसे करना है। अगर आपकी जो चिक है वो काफ़ी हैवी है तो आप वहाँ पे करें, नोज़ आपकी मोटी है तो उस एरिया पे करें, फॉरहेड आपकी बड़ी है चौड़ी है तो उस एरिया पे करें, ठीक है। और यहाँ पे मैं कॉन्टोर कर रही हूँ। कॉन्टोर करने के बाद मैं इसको ब्लेंड कर रही हूँ, ठीक है। आप ब्रश ना यूज़ करें, ब्लेंडिंग ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करें, ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद यहाँ पे मैं ब्रॉन्ज कर रही हूँ क्योंकि कॉन्टोर मैंने कर दिया, ठीक है, थोड़ा छापा छापा सा दिख रहा था बट कोई बात नहीं। यहाँ पे मैं ब्रॉन्ज कर रही हूँ। ब्रॉन्जिंग के लिए मैंने लिया है एकदम डार्क कलर का ब्रॉन्जर कलर लिया हुआ है एले का, ठीक है। उसके बाद मैं हल्के हाथों से इसे ब्लेंड कर रही हूँ। ब्लेंड करने का जो तरीका है ना, आपको अपने हाथों को लेना है क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज इसे राउंड करने है, ठीक है। हल्के हल्के से ब्लेंड करना, रगड़ना नहीं है बिल्कुल भी।
और ज़्यादातर मैंने यहाँ पे क्रीम चीज़ें यूज़ की है क्योंकि जो पैक है ओलिविया का Pancake है वो काफ़ी ड्राई था इसलिए। और उसके बाद मैंने यहाँ पे अपने नोज़ एरिया पे भी किया है। नोज़ एरिया पे मैंने थोड़ा सा बड़े ब्रश ले लिए थे, आप कोई भी पतले वाले ब्रश ले लें, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे ब्लश के लिए मैंने पिंक कलर का ब्लश लगाया है इस Bridal MakeupBridal Makeup लुक में, ठीक है। आप जो भी ब्लश आपको पसंद है वो ब्लश ले लें। मैंने यहाँ पर डार्क कलर का ब्लश लगाया है पिंक में। उसके बाद मैं यहाँ पे क्रीम वाले हाइलाइटर लगा रही हूँ। आप चाहे तो ड्राई हाइलाइटर लगा सकते हैं, मैं यहाँ पे क्रीम हाइलाइटर लगा रही हूँ और सिल्वर कलर का हाइलाइटर लिया, एम एन का लिया हुआ है और काफ़ी पिगमेंटेड था ये हाइलाइटर, तो मैं हल्के हल्के हाथों से ही लगा रही हूँ। आप चाहे तो ब्रश यूज़ कर सकते हैं, मैं हाथ मेरे को लग रहा था फिंगर से ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लगाने के बाद ब्लेंड किया क्योंकि थोड़ा थोड़ा सा लग रहा था, उठा उठा सा लग रहा था, तो ब्लेंडिंग ज़्यादा ज़रूरी होती है। अच्छे से ब्लेंड कर लें, अपने ब्यूटी ब्लेंडर को पानी में भिगो लें, उसके बाद उसके बाद ही आप उसे अच्छे से पानी स्क्वीज़ कर लें, उसके बाद ही ब्लेंड करें, तो आपका जो मेकअप है ना एकदम लगेगा कि लाइक लगेगा कि एकदम गज़ब का, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पे ब्लेंड किया है, लिपस्टिक लगाया है मैंने यहाँ पे हुडा का लिया था, रेड कलर का लिपस्टिक लिया था, जो कि काफ़ी आपको दिख रहा होगा पिंक पिंक सा, बट पता नहीं कैमरा में क्यों पिंक दिख रहा है। रेड लिया था। उसके बाद एक और लिपस्टिक लगाया है, मैट मी का लिपस्टिक लगाया है, जो कि काफ़ी अच्छा लिपस्टिक था। इस Bridal MakeupBridal Makeup लुक में उसने एकदम हीरो वाला काम किया है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लगा रही हूँ वही वाला कलर और उसके बाद अपने मेकअप को पूरा सेट कर देंगी, ठीक है। अगर आपको ये Bridal MakeupBridal Makeup लुक आपके लिए हेल्पफुल होगा तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा, लाइक ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मैं ऐसी वीडियोस बनाती रहती हूँ, ठीक है।
I got a premonition, I'm dreaming you and I.